ओके हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप सब? मैं हूं वीसी और आप देख रहे हैं Born to Invest YouTube channel. इस वीडियो में हम देखने वाले हैं next week के लिए कौन से हमारे स्टॉक होंगे जो swing trading में हमें हेल्प करेंगे, किसमें बाइंग हो सकती है, किसमें सेलिंग हो सकती है। तो चलिए देखते हैं इस वीडियो में कौन से हमारे next week के लिए वॉच लिस्ट होगी। तो दोस्तों, अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि हम ऐसे ही वीडियो हर रोज हर दिन लेते आते और जो बाजू में घंटे वाला बटन है उसे जरूर दबा दीजिए, जिसको आपको हमारी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। तो अब हम आ चुके हैं चार्ट के ऊपर। तो जो हमारा पहला स्टॉक है वो है एक्सिस बैंक। अभी एक्सिस बैंक को मैंने क्यों लिया, तो आप देख रहे हो एक्सिस बैंक अभी हाल फिलहाल एक चैनल में है। आप देख रहे हो इधर से ये नीचे आया, ऊपर गया, नीचे आया, बाद में क्या है कि नीचे नीचे जाता रहा, अपनी सपोर्ट लाइन पे ये सपोर्ट लेके अपर आया और बाद में अपर इधर रेजिस्टेंस फेस किया जो आपकी है फॉलिंग रेजिस्टेंस लाइन पे। तो इन सिंपल इसने चैनल बना दिए। तो इन फ्यूचर आगे आने वाले वीक में अगर ये चैनल को प्रॉपर तरीके से ब्रेक करके अबव चला जाता है तब आप इसमें बाइंग कर सकते हो, लेकिन प्रॉपर ब्रेकआउट होना चाहिए। तो जो हमारा एक्सिस बैंक है उसको आप बाइंग साइड के लिए लेके जा सकते हो। क्यों? क्योंकि हमें इसमें चैनल देखने को मिले। और आप देख रहे हो कि एक्सिस बैंक अभी ये क्या है कि हाल फिलहाल अपने सपोर्ट के पास है, तो हो सकता है कि आगे आने वाले दिन में आपको ये चैनल ब्रेकआउट देखने को मिले और अच्छे अपर के टारगेट देखने को मिले। तो जो हमारा पहला स्टॉक है वो है एक्सिस बैंक। अभी इसके बाद का जो हमारा स्टॉक है वो देख लेते हैं। इसके बाद का जो हमारा स्टॉक है वो है पीईएल। अभी ये देखो कितने टाइम से एक रेंज में फंसा हुआ है, ना तो इतना ज्यादा अप मूवमेंट देखने को मिला है, ना तो इतना ज्यादा डाउन मूवमेंट देखने को मिला। तो ये एक अपनी चैनल में फंसा हुआ है, हॉरिजॉन्टल ये चैनल है। तो ये हॉरिजॉन्टल चैनल का प्रॉपर तरीके से अगर अपसाइड ब्रेकआउट हो जाता है तब आप इसमें बाइंग साइड के लिए जा सकते हो, लेकिन प्रॉपर ब्रेकआउट होना चाहिए। अगर आपको नहीं पता प्रॉपर ब्रेकआउट कैसे होता है तो वेट कीजिए, उसको रिट्रेस होने दीजिए। रिट्रेस होने के बाद फिर से अपना न्यू हाई ब्रेक करता है तब आप इसमें एंट्री ले सकते हो। अगर आप इसमें सेल साइड के लिए एंट्री लेना चाहते हैं तब भी आप इसमें नजर रख सकते हो। तो ये क्या है कि आपका रेजिस्टेंस है, अगर ये रेजिस्टेंस से प्रॉपर डाउन साइड जाने का कोई साइन देता है तब आप इसमें सेल साइड के लिए आ सकते हो, लेकिन मेरे हिसाब से बाइंग ही सबसे ज्यादा बेटर रहेगा इसमें। सो आप इसमें बाइंग साइड नजर बनाए रखिए। इसके बाद का जो हमारा स्टॉक है वो देख लेते हैं। इसके बाद का जो हमारा स्टॉक है वो है डीएलएफ। अभी इसको मैंने क्यों लिया, तो वही सेम सिचुएशन की ये अपने रेजिस्टेंस से क्या कर रहा है, नीचे आ रहा है, एक बार इधर से नीचे आया, एक बार इधर से नीचे आया, हाल फिलहाल अपने रेजिस्टेंस लाइन से भी थोड़ा नीचे आ चुका। तो ये रेजिस्टेंस लाइन का प्रॉपर तरीके से अगर ब्रेकआउट हो जाता है अपर की साइड तब आप इसमें एंट्री ले सकते हो। लेकिन ऐसा भी देखने को मिल सकता है कि ये रेजिस्टेंस लाइन पे प्रॉपर रेजिस्टेंस लेके ये नीचे की साइड सपोर्ट की ओर दिखता हुआ आपको दिखे आगे आने वाले फ्यूचर में। तो इसको नजर बनाए रखिए। अगर रेजिस्टेंस को ब्रेक करके ऊपर प्रॉपर तरीके से निकल जाता है तब आप इसमें बाइंग करोगे।
इसके बाद का जो हमारा स्टॉक है वो देख लेते हैं। इसके बाद का जो हमारा स्टॉक है वो है ग्लैंडमार्क। अभी ग्लैंडमार्क है फार्मा कंपनी का। आपने देखा होगा हाल फिलहाल सिप्ला में एक अप मूवमेंट आया, डॉक्टर रेड्डी में भी एक अप मूवमेंट थोड़ा सा आया है, सिप्ला में थोड़ा ज्यादा है लेकिन डॉक्टर रेड्डी में इतना ज्यादा नहीं है। तो हो सकता है आगे आने वाले दिन में इसमें भी आपको एक अप मूवमेंट देखने को मिले। हाल फिलहाल ये तो कंसोलिडेट ही कर रहा है, तो पहले आपको कब एंट्री लेनी है, तो सिंपल सी बात है, ये कंसोलिडेट जोन से जब बाहर निकले तब आपको इसमें एंट्री लेनी है। तो इसके लिए थोड़ा वेट कर लीजिए, जो ये ऊपर की रेजिस्टेंस लाइन है उसको ब्रेक होने दीजिए प्रॉपर तरीके से। ऐसा नहीं कि ऊपर चला गया तो सीधा मैं एंट्री ले लूँ, उसको थोड़ा वहाँ सस्टेन करने दीजिए उस लेवल को, उसके बाद आप एंट्री लीजिए। इन सिंपल प्रॉपर तरीके से ये हॉरिजॉन्टल रेजिस्टेंस लाइन का ब्रेकआउट हो जाता है, सिंपल सी बात है, चैनल का प्रॉपर ब्रेकआउट हो जाता है, तब आप इसमें एंट्री ले सकते हो। तो ग्लेनमार्क उसको भी आप अपनी वॉच लिस्ट में लगा सकते हो। मेरे हिसाब से ये सबसे बेहतरीन ट्रेड होगा, तो इस पे भी ध्यान रखिए। मैं पर्सनली भी इसमें ट्रेड लूंगा अगर प्रॉपर तरीके से इसका ब्रेकआउट हो गया तब। तो ग्लेनमार्क के बाद जो हमारा स्टॉक है उसको देख लेते। ग्लेनमार्क के बाद जो हमारा स्टॉक है वो है बर्जर पेंट। अभी बर्जर पेंट मैंने क्यों लिया, तो नॉर्मल सी बात है, आपको इसमें एक इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर देखने को मिला है, इसलिए मैंने इसको लिया है। लास्ट फ्राइडे इसने क्या है, इसका प्रॉपर तरीके से ब्रेकआउट कर दिया है और क्या है कि लास्ट टू आवर्स में ही ये अपर निकल गया, मतलब एक अपसाइड मूवमेंट अच्छा सा दे गया। सो क्या है कि एक हो सकता है कि आपके हाथ में से मूवमेंट निकल गया तो आप क्या है कि इसमें एंट्री नहीं लोगे, लेकिन आपको इसमें अपनी वॉच लिस्ट में लगा के रखना पड़ेगा। नॉर्मल सी बात है, कोई भी जो मूवमेंट होता है उसमें मूवमेंट के साथ ब्रेकआउट होता है तो वो थोड़े टाइम बाद वो क्या करने आता है, रिट्रेस करने नीचे आता है। तो आप इस पर अपनी नज़र बनाए रखो। अगर ये रिट्रेस करने नीचे आता है, प्रॉपर तरीके से रिट्रेस के बाद आपको अपसाइड देखने को मिलती है, तब आप इसमें अपनी एंट्री बना सकते हो। तो सिंपल सी बात है, इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर का इसमें ब्रेकआउट हुआ है, तो अभी हम इसमें एंट्री कहाँ ले सकते हैं, तो सिंपल सी बात है, इसको रिट्रेस करने नीचे आने दो, ये प्रॉपर तरीके से रिट्रेस कर देता है और फिर से कोई अपसाइड जाने का सिग्नल देता है, तब आप इसमें अपनी एंट्री बना सकते हो। मेरे हिसाब से एक गुड डील होगी अगर आप इसमें एंट्री कैचअप कर सकते हो। एक अच्छा सिनारियो बन रहा है बाइंग साइड। सो मैं भी इसमें पर्सनली ट्रेड लेना चाहता हूँ, लेकिन मेरे को एक बार प्रॉपर रिट्रेसमेंट दिख जाए उसके बाद ही मैं खुद ट्रेड लूंगा। सो आप भी अपनी कोई क्या है कि प्लानिंग बनाइए कि मैं इसमें ऐसे ट्रेड लूंगा, मैं इसमें यहाँ ट्रेडिंग करूंगा, यहाँ मेरा स्टॉप लॉस होगा। सो उसके बाद ही आप कोई ट्रेड लीजिएगा। अभी इसके बाद का जो हमारा स्टॉक है वो देख लेते हैं। इसके बाद का जो हमारा स्टॉक है वो है एच डी एफ सी। अभी इसको मैंने क्यों लिया, तो हाल फिलहाल इसमें आपको डबल बॉटम जैसी पैटर्न दिख रही है, इसका ब्रेकआउट भी हो गया। तो मेरे हिसाब से इसका क्या है कि थोड़ा अपसाइड के बाद रिट्रेस करने दो या तो एक मूवमेंट आने दो। अगर इसमें मूवमेंट मंडे ही देखने को मिल जाते हैं तब भी आप बाय कर सकते हो, या तो वेट कीजिए, अगर सेफ एंट्री लेनी है तो उसको रिट्रेस करने दीजिए, उसके बाद एंट्री लो। और क्या है कि हाल फिलहाल ये अपने सपोर्ट के पास भी है, देखो ये इसका सपोर्ट है, इसके सपोर्ट के पास से ये ऊपर आया।
तो मेरे हिसाब से ये आपको अपसाइड मूवमेंट दे सकता है, तो इस पे नज़र बना के रखिए। ये भी एक अच्छी डील हो सकती है अगर आपने इसको राइट प्राइस पे कैच किया तब। और देखिए सिंपल सी बात है, मैं अपनी यहाँ एनालिसिस शेयर करता हूँ सो आप सबको भी बेनिफिट हो सके, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप ब्लाइंडली ट्रेड करो। अगर कोई आपको चीज़ समझ में आ रही है तभी आपको ट्रेड करना है। इन सिंपल जो आपको समझ में आ रहा है उसमें proper risk reward ratio stop loss के साथ वर्क करो, और वो समझ में आ रहा है तब। अगर कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो मेरे हिसाब से कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, पहले आप सीख लो, बाद में कुछ कीजिए, समझ गए। तो सिंपल सी बात मैं यही कहना चाहता हूँ कि किसी को ब्लाइंडली फॉलो मत करो, अगर आपको कुछ समझ में आ रहा है तब आप ट्रेड कीजिए। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कहीं से भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ यार लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आप लाइक कमेंट करोगे तभी तो हमें मोटिवेशन मिलेगा और ऐसे वीडियो आगे लेके आएंगे। सो प्लीज़ यार लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब कर देना। चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा, गुड बाय, जय हिंद।